हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करते हैं कि आप बहुत ही बढ़िया होंगे और आपके आने वाले एग्जाम की तैयारी भी बहुत ही बढ़िया चल रही होगी। तो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज हम डिस्कस करने वाले हैं 5 और 6 अगस्त से रिलेटेड करंट अफेयर्स को, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, इस लेक्चर के अंत में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। इसके अलावा जीके डोज को भी डिस्कस किया जाएगा जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए रोज की तरह डिस्कस करते हैं आज का मोटिवेशन। मोटिवेशन क्या है? जब टूटने लगे हौसले तो यह याद रखना, बिना मेहनत के तख्त तो ताज हासिल नहीं होते। इसका अर्थ ये हुआ कि जब हमारे हौसले टूटने लगे तो आपको एक ही बात याद रखनी है कि बिना मेहनत के कुछ हासिल नहीं होता है। अगर हमें तख्त तो ताज यानी सफलता पानी है तो हमें मेहनत करनी पड़ेगी। तो दोस्तों, आज का हमारा इस लेक्चर का लक्ष्य है 150 लाइक का। लाइक कर दें आप और दोस्तों को भी शेयर कर दें जिससे Studykar को सपोर्ट मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, एक और महत्वपूर्ण सूचना डिस्कस करते हैं कि आप हमें Khabri app पर यानी Studykar को Khabri app पर भी फॉलो कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा कि Khabri app को डाउनलोड करना होगा, उसके बाद आप Studykar को फॉलो कर सकते हैं। अगर आप Studykar को Khabri app पर फॉलो करते हैं तो आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिलेंगे जिनका फायदा आपके एग्जाम में मिलेगा। तो पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। भारतीय हॉकी टीम ने 41 साल बाद जर्मनी को हराकर टोक्यो ओलंपिक में कौन सा पदक जीत लिया है? तो दोस्तों, भारतीय हॉकी टीम ने जर्मनी को हरा करके टोक्यो ओलंपिक में कौन सा पदक जीता है? तो ब्रॉन्ज मेडल यानी कांस्य पदक जीता है। दोस्तों, भारतीय हॉकी टीम ने 41 साल बाद ओलंपिक में पदक हासिल किया है और इससे पहले आखिरी बार भारतीय हॉकी टीम ने साल 1980 में ओलंपिक का मेडल जीता था। तो 1980 से लेकर के और 2020 तक कोई मेडल नहीं आया था, लेकिन 2021 में टोक्यो ओलंपिक में भारत को मेडल मिला है। इसके साथ ही ओलंपिक हॉकी में भारत के मेडलों की संख्या 12 हो गई है, यानी भारत ने की जो हॉकी टीम है उसकी उसने ओलंपिक में 12 मेडल जीते हैं, जिसमें से 8 गोल्ड है, एक सिल्वर है और 3 ब्रॉन्ज मेडल है। दोस्तों, साल 1928 से लेकर साल 1956 तक भारतीय हॉकी टीम ने ओलंपिक में लगातार 6 गोल्ड मेडल जीते थे और इसी को भारतीय हॉकी टीम का गोल्डन पीरियड कहा जाता है। क्या कहा जाता है साथियों? Golden period. अब हम जान लेते हैं कि भारत ने कब कब गोल्ड मेडल जीते हैं। तो भारत की जो हॉकी टीम थी उसने 1928, 1932, 1936, 1948, 1952, 1956, 1964 और 1980 में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। इसके अलावा एक बार सिल्वर मेडल मिला है 1960 में और ब्रॉन्ज मेडल 3 बार मिला है। कब कब मिला है? 1968, 1972 और 2020 में। तो दोस्तों, आपको ये डाटा जरूर याद रखना है, नोट डाउन कर लेना है, जिससे आपको याद बना रहे आपके एग्जाम तक। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के लिए किस महिला मुक्केबाज ने अपने पहले ही ओलंपिक में कांस्य पदक जीत लिया है? तो दोस्तों, उस महिला मुक्केबाज का नाम क्या है? लवलीना बोरगोहेन। ध्यान से सुनिएगा इनका नाम एक बार फिर से, लवलीना बोरगोहेन नाम है, जिनका पहला ओलंपिक था और पहले ही ओलंपिक में उन्होंने मुक्केबाजी में कांस्य पदक यानी ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम कर लिया है। दोस्तों, लवलीना बोरगोहेन ओलंपिक मुक्केबाजी इवेंट में पदक जीतने वाली तीसरी भारतीय महिला बॉक्सर बन गई है। यानी जो महिला मुक्केबाजी में तीसरी ऐसी भारतीय बॉक्सर बन गई हैं जिन्होंने ओलंपिक में मेडल जीता है। इससे पहले विजेंदर सिंह ने साल 2008 में बीजिंग ओलंपिक में और एमसी मैरी कॉम ने साल 2012 में लंदन ओलंपिक में मेडल जीता था। उसके बाद लवलीना बोरगोहेन ने मेडल जीता है टोक्यो 2020 के अंदर। बात करते हैं लवलीना बोरगोहेन की, तो इनका जन्म गोलाघाट असम में हुआ था। वह असम से पहली ऐसी महिला बनी है जिसने ओलंपिक के लिए पदक जीता है। दोस्तों, अभी तक असम से किसी ने भी ओलंपिक के लिए पदक नहीं जीता था, लेकिन अब लवलीना बोरगोहेन जो है वो पहली ऐसी महिला बन गई है जिन्होंने असम से गोल्ड मेडल जीता है। दोस्तों, 2020 में इन्हें अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया था और ये असम से अर्जुन अवार्ड प्राप्त करने वाली छठवीं व्यक्ति थी। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिंदी और डोंगरी भाषा की किस प्रसिद्ध लेखिका और कवयित्री का इक्यासी साल की उम्र में निधन हो गया है? तो दोस्तों, उनका नाम है पद्मा सचदेवा। दोस्तों, डोंगरी लोकगीतों से प्रभावित होकर करीब 12 साल की उम्र से ही कविता लिखने वाली पद्मा साहित्य जगत के साथ साथ फिल्म इंडस्ट्री के लोगों में भी बेहद पॉपुलर थी, क्योंकि इन्होंने फिल्मों के लिए भी काम किया है, फिल्मों के लिए भी इन्होंने लिखा है, इसलिए ये फिल्म इंडस्ट्री में भी बहुत पॉपुलर थी। डोंगरी की आधुनिक कवयित्री पद्मा सचदेवा का कविता संग्रह क्या है? मेरे गीत। इन्होंने डोंगरी में एक कविता का संग्रह लिखा है जिसका नाम क्या है? मेरे गीत, जिसे 1971 में पुरस्कार मिल चुका है। उनकी किताब थी एक चित चेते। क्या नाम था दोस्तों? चित चेते। तो उन्हें इस किताब के लिए 2016 में 25वां सरस्वती सम्मान मिल चुका है। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा, मिशन निर्यातक बनो निम्नलिखित में से किस राज्य से रिलेटेड है? यानी जो मिशन निर्यातक है वो किस राज्य से रिलेटेड है? तो दोस्तों ये राजस्थान राज्य से रिलेटेड है, यानी मिशन निर्यातक राजस्थान राज्य में शुरू किया गया है। अब इसके उद्देश्य क्या है इसको भी हम समझ लेते हैं। राजस्थान की जो गवर्नमेंट है, आ, मतलब वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं अशोक गहलोत, उनकी सरकार ने एक निर्णय लिया है और उसके अंतर्गत उद्योग, जो राजस्थान सरकार का जो उद्योग विभाग है उसने राज्य में इच्छुक निर्यातकों को बढ़ावा देने के लिए मिशन निर्यातक बनो अभियान शुरू किया है। इसका उद्देश्य क्या है कि उन स्थानीय व्यापारियों को रजिस्टर करना है और उनका समर्थन करना है जो विदेशों में अपने व्यापार का विस्तार करना चाहते हैं। यानी जो लोग विदेश में अपना व्यापार करना चाहते हैं, यानी निर्यात करना चाहते हैं, तो उनके लिए एक योजना बनाई गई है, एक मिशन बनाया गया है, एक अभियान बनाया गया है जिसका नाम क्या है? मिशन निर्यातक बनो। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि मिशन निर्यातक बनो राजस्थान गवर्नमेंट यानी राजस्थान से रिलेटेड है। राजस्थान की बात कर लेते हैं, इसकी स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी। इसकी जो कैपिटल है वो जयपुर है, जिसे हम पिंक सिटी के नाम से जानते हैं, पिंक सिटी के नाम से जानते हैं। और राजस्थान में जिलों की संख्या कितनी है? 33 है। यहाँ का जो लिंगानुपात है वो है 900।
क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर हम राजस्थान की बात करें तो यह सबसे बड़ा राज्य है और लोक नृत्य यहाँ का क्या है? घूमर। घूमर है, बहुत ही चर्चा में रहता है ये घूमर नृत्य जो महिलाओं के द्वारा शादियों के समय पर किया जाता है। तो आपको याद रखना है कि घूमर नृत्य जो है वो किस राज्य से रिलेटेड है? राजस्थान से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के सेना प्रमुख को अंतरिम प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों, किस देश के सेना प्रमुख को अंतरिम प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? म्यांमार के। म्यांमार के सेना प्रमुख का नाम है क्या? मिंग ओंग होलेंगे। तो इन्होंने अपने आप को अंतरिम प्रधानमंत्री घोषित कर लिया है। दोस्तों, इसके बाद उन्होंने ये पदभार भी शामिल कर लिया है। म्यांमार में 1 फरवरी 2021 को तख्ता पलट कर दिया गया था सेना के द्वारा, जिसके बाद वहां की प्रधानमंत्री आंग सान सू को बंदी बना लिया गया था। मतलब 1 फरवरी 2021 को वहां की सेना यानी म्यांमार की सेना ने तख्ता पलट कर दिया था और वहां की जो प्रधानमंत्री थी आंग सान सू, उनको गिरफ्तार कर लिया था। इसके बाद म्यांमार में सेना का शासन शुरू हो गया था। यहाँ पर बात आई है दोस्तों म्यांमार की, तो म्यांमार की जो कैपिटल है वो क्या है? नाय एब्दा। ध्यान से सुनिएगा, नाय एब्दा जो है वहाँ की कैपिटल है। वहाँ की जो करेंसी है वो क्या है? क्यात। एक बार और ध्यान से सुनिएगा, जो म्यांमार की करेंसी है वो क्या है? क्यात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने 3 से 17 साल की आयु के बच्चों के लिए कोविड 19 टीके लॉन्च किए हैं? तो वह कौन सा देश है जिसने 3 से 17 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए कोविड 19 के टीके लॉन्च किए हैं? तो उस देश का नाम है यूएई। दोस्तों, संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई ने 3 से 17 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए कोविड 19 के टीके लॉन्च किए हैं। यूएई 3 से 17 वर्ष की आयु के बच्चों को चीन की सिनोफार्म कोविड 19 वैक्सीन लगाएगा। कौन सी वैक्सीन लगाएगा? सिनोफार्म। तो आपको याद रखना है जो सिनोफार्म नामक जो कोविड वैक्सीन है वो चाइना की है और उसी को लगाया जाएगा यूएई में 3 से 17 साल के बच्चों के लिए। यह फैसला क्लिनिकल ट्रायल और मूल्यांकन के बाद किया गया है, यानी इस वैक्सीन का पहले क्लिनिकल ट्रायल किया गया और फिर उसका मूल्यांकन किया गया, इसके बाद इसको मंजूरी दी गई है। संयुक्त अरब की बात करें तो संयुक्त अरब अमीरात की जो कैपिटल है वो है अबू धाबी। प्रधानमंत्री कौन है? मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। संयुक्त अरब अमीरात मध्य पूर्व एशिया में स्थित एक कंट्री है। दोस्तों, जीके डोज की बात कर लेते हैं। जीके डोज में हम कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जीके के, तो आपको ध्यान से सुनना है। किसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो दोस्तों हम सभी जानते हैं कि खेल दिवस के रूप में किसके जन्म दिवस को मनाया जाता है? मेजर ध्यानचंद के। तो दोस्तों आपको बताना है कि ये खेल दिवस कब मनाया जाता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में देंगे कि खेल दिवस कब मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून को। करो या मरो या डू और डाई का जो स्लोगन था वो किसने दिया था? महात्मा गांधी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जय हिंद का नारा किसने दिया था? नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। दिल्ली चलो का नारा भी किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने।
वेदों की ओर लौटो का जो स्लोगन था वो दयानंद सरस्वती ने दिया था। इंकलाब जिंदाबाद का जो स्लोगन है वो भगत सिंह ने दिया था। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का जो स्लोगन था वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। आराम हराम है, ये किसका नारा है? पंडित जवाहरलाल नेहरू का। जय जवान जय किसान का जो स्लोगन है वो दिया था लाल बहादुर शास्त्री ने। दोस्तों आज के रिवीजन वाले प्रश्न डिस्कस कर लेते हैं जिनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। पहला क्वेश्चन है, भारतीय हॉकी टीम ने ओलंपिक 2020 में कितने साल के बाद पदक जीता है? दूसरा क्वेश्चन है, भारतीय हॉकी टीम ने ओलंपिक में अब तक कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? ये भी आप जवाब देंगे कमेंट बॉक्स में। तीसरा क्वेश्चन है, लवलीना बोरगोहेन का संबंध किस राज्य से है? चौथा क्वेश्चन है, घूमर नृत्य किस राज्य से संबंधित है? और अंतिम क्वेश्चन है, म्यांमार की राजधानी क्या क्या है? तो इन सभी प्रश्नों के जवाब आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देने हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, एक और महत्वपूर्ण सूचना बता दें कि आप राजा गुप्ता को अनएकेडमी पर फॉलो कर लीजिएगा, जहां पर आपको स्पेशल क्लासेस मिलेंगी। अगर आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और उसका कोर्स खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक रेफरल कोड यूज करना है, राजा नंबर वन। तो जैसे ही आप ये रेफरल कोड यूज करेंगे आपको उस कोर्स पर भारी छूट दी जाएगी। आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जहां पर एक लाख से अधिक बच्चे जुड़े हुए हैं। वो रोज वहां से पीडीएफ प्राप्त करते हैं, कुछ भी देते हैं, इसके अलावा टेस्ट भी देते हैं। तो दोस्तों Telegram चैनल को अगर आपको ज्वाइन करना है तो नीचे दी गई लिंक पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो लाइक कर दें, दोस्तों को शेयर कर दें और Studykar को सपोर्ट जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद।